जय हो children welcome to SK public CBSE school HUKKERI DG Vidya कक्षा में। मैं हूँ आपकी हिंदी टीचर महादेवी पाटिल। तो आज हम आपके पाठ यानी वसंत बाग तीन में दिए गए दूसरा पाठ का अध्ययन करेंगे। पाठ का नाम है लाख की चिड़िया और इस पाठ का लेखक है कामतानाथ। लेखक कामतानाथ जी इस कहानी द्वारा हमें कहने जा रहे कि मशीनी युग आने के बाद, यानी हर कार्य क्षेत्र में हम मशीन का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो मशीन का इस्तेमाल होने के कारण रोजगार या आदमियों के काम में कितना तकलीफें आए, काम तो बंद ही हो चुके हैं। तो एक कहानी जो है लाख की चुड़िया, ये लेखक के रिलेटेड है, यानी उसके मामा के गांव से संबंधित कहानी है। तो जब लेखक कामतानाथ जी छोटे थे, छुट्टियों पर अपने मामा के गांव जाते थे, तो उस गांव में घटित घटनाएं के बारे में हमें बताने जा रहे। तो आइए देखेंगे। सारे गांव में बदलू ही लेखक कामतानाथ जी को बहुत अच्छा आदमी लगता था, क्योंकि वो लेखक जी को सुंदर सुंदर लाख की गोला बनाकर देता था। और उसने सबसे बड़ा, यानी गांव में जाने के बाद लेखक जी का सबसे बड़ा चाव, चाव यानी क्या है, इच्छा, सबसे बड़ा इच्छा यानी आशा क्या था, बदलू जी के साथ वक्त बिताना, बदलू जी के पास जाना। क्यों? क्योंकि वो गांव से वापस लौटते समय वहां पे बदलू ने उसे ढेर सारे रंग बिरंगे लाख की गोलियां बनाकर देता था। क्योंकि कामतानाथ जी शहर में रहते थे अपने पापा के साथ, तो वहाँ पे उनको एक गोलियां नहीं मिलता था। जब वो गांव में आता था, जाते समय ढेर सारे कलर कलर यानी रंग बिरंगे गोलियां लेकर जाता था। वो गोलियां इतना सुंदर था कि सभी बच्चों का मन आकर्षित हो जाता था वो गोलियां देखेंगे तो। इतना सुंदर गोलियां बदलू ने बनाता था। तो वैसे तो उसके मामा के गांव का होने के कारण, यानी लेखक जी का जो मामा के गांव होने के कारण रिश्ते में।
उसको यानी बदलू को क्या कह के पुकारना था? बदलू मामा कह के लेखक जी को पुकारना था। लेकिन कामतानाथ जी ऐसे नहीं पुकारते थे। उसे बदलू मामा न कह के उसको बदलू काका कह के उसको पुकार देते थे। क्यों? क्योंकि उस गाँव के सभी बच्चों बदलू को बदलू काका कहा करता था। जैसा कि गाँव के सभी बच्चे उसे कहा करते थे तो बदलू को लेखक वैसे ही पुकारते थे, बदलू काका कह के। तो बदलू का मकान कुछ ऊँचे पर बना था और मकान के सामने बड़ा सा सहन था। तो बच्चों, आप भी टेक्स्ट बुक ओपन कीजिए और उंगली रखते जाइए। तो देखिए, एक यहाँ पे नया शब्द आया है, सहन। सहन यानी क्या है? आँगन। तो मकान के सामने बड़ा सा आँगन था, तो जिसमें एक पुराना नीम का वृक्ष, वृक्ष यानी क्या है? पेड़, नीम का पेड़ था। उसी के नीचे बैठकर बदलू अपना काम किया करता था और बगल में ही बट्टी दहकती रहती, जिसमें वह क्या करता था बदलू? लाख पिघलाया करता था। लाख यानी क्या है? लोहा, यानी लोहे, लोहे को वो क्या करता था? पिघलाया करता था। तो पिघलाने से क्या होता है, उसको हम लोहे को कोई भी आकार दे सकते हैं। तो सामने एक लकड़ी की चौखट पड़ी रहती थी। आप चित्र में देख रहे हैं ना, एक लकड़ी की चौखट है, तो जिस पर लाख के मुलायम होने पर वहां उसे सलाख के समान पतला करके चूड़ी का आकार देता था। तो उसको मुलायम होने के बाद, ये मुलायम हो गया तो लोहे भट्टी में डालने के बाद, पिघलाना होने के बाद वो क्या होता था? मुलायम हो जाता था। तो उसके बाद उसे सलाई, सलाख यानी क्या है? सलाई, तो सलाई के समान पतला करके चूड़ी का आकार देता था। पास में चार छः विभिन्न प्रकार के, यानी फोर से सिक्स तक विभिन्न, विभिन्न यानी क्या है? अलग अलग प्रकार के आकार की बेलनुमा मुंगरिया रखी रहती थी। चित्र में देख रहे हैं ना आप, बदलू अपने हाथ में रखे हुए हैं और वो बेलनुमा कैसा है, आगे से देखे तो कुछ पतला है और पीछे से देखे तो मोटी होती थी। क्यों? क्योंकि जो आगे का जो होता था पतली, वहाँ पे वो डालकर क्या करता था? छोटे छोटे यानी विभिन्न विभिन्न आकारों के चूड़ियाँ बनाना है। तो पीछे से डाले तो बड़े आकार के होते थे। तो लाख की चूड़ी का आकार उसमें डालने के बाद देते हैं तो उसको वो क्या करते थे? मुंगेरिया पर यानी गोला पर रख चढ़ाकर गोल और भी गोल और चिकना बनाता था। और तब एक एक कर पूरे हाथ की चूड़ियाँ बना चुकने के पश्चात वह उन पर क्या करता था? रंग लगाता था, अलग अलग विभिन्न प्रकार के रंग करता था। तो बदलू यहाँ कार हमेशा एक मचिए पर बैठकर, मचिए यानी क्या है? स्टूल। उस स्टूल पर बैठकर किया करता था, जो बहुत ही पुरानी थी। वो मचिए कैसा थी? बहुत ही पुरानी थी वो। बगल में ही उसका हुक्का रखा रहता था। तो जिसे वह क्या करता था? काम के बीच बीच में पीता रहता था। गाँव में लेखक दोपहर के समय यानी आफ्टरनून के समय वो क्या करता था? ज़्यादा से ज़्यादा वक्त उसके पास बैठकर ही बिताता था। और वो लेखक यानी कामतानाथ जी आते ही बदलू क्या करता था? एक मछिया मंगा देता था। तुरंत ही वो आते ही क्या करता था? मछिया मंगा देता था। तो लेखक घंटों भर बैठे बैठे उसे इस प्रकार चूड़ियाँ बनाते देखता रहता था। तो लगभग लगभग रोज यानी डेली वो क्या करता था? चार से छह यानी फोर से छह जोड़ी चूड़ियाँ बनाता था। पूरा जोड़ा बना लेने पर वहाँ उसे बेलन पर, जो आकार देने के लिए बेलन पर चढ़ाकर कुछ क्षण चुपचाप देखता रहता। मानो वह बेलन न होकर उसकी कल्पना में वो बेलन नहीं, क्या है? नववधु बेटी है अपनी कलाई में ये चूड़ियाँ डालकर। कलाई यानी क्या है? हाथ। तो नववधु अपने हाथ में ये चूड़ियाँ पहनकर बैठी है, बहुत अच्छे झज रहे उसके हाथ में, ऐसे वो इमेजिन करते बैठता था। बदलू मनिहार एक छोटा रोजगार आदमी है और चूड़ियाँ बनाना उसका पैतुक पेशा था। पैतुक पेशा मतलब क्या है? पैतुक यानी पूर्वजों से बनाए हुए काम।
और पेश यानी क्या है? उद्योग। तो उसके पूर्वजों ने जो काम करता था वही काम ये बदलू भी कंटिन्यू कर कर रहा है अभी से। तो वास्तव में वो बहुत ही सुंदर चूड़िया बनाता था। कौन? बदलू काका। तो उसके बनाई हुई चूड़िया का खपत भी बहुत ही, खपत मतलब क्या है? दाम, बहुत ज्यादा मूल्य, दाम उसके थे, यानी बहुत सारे पैसे देने पड़ते थे उसके चूड़िया के लिए। क्यों? क्योंकि उस गांव में तो सभी स्त्रियां जो बदलू ने बनाए हुए चूड़िया को ही पहनते थे, बहुत पसंद करते थे सभी इस चूड़िया को, क्योंकि वो चूड़िया बहुत ही सुंदर होते थे। सिर्फ उनके गांव के स्त्रियां नहीं, आस-पास के गांवों के लोग भी उसे चूड़िया ले जाते थे। परंतु वह कभी भी चूड़िया को पैसे से न बेचता था। तो उससे चूड़िया ले जाते थे, वो किसी से भी चूड़िया के बदले पैसे नहीं लेता था। पैसे के बदले वो क्या करता था? अभी तक वस्तु विनिमय का तरीका था। वस्तु विनिमय मतलब क्या है? वस्तु के बदले वस्तु ही लेना। मतलब लोग अनाज के बदले उसे चूड़िया ले जाते थे। बदलू स्वभाव से बहुत अच्छा सीधा आदमी था। लेखक जी कभी भी बदलू को किसी के साथ झगड़ते हुए नहीं देखा था। इतना अच्छा आदमी था। कौन? बदलू। तो जीवन भर चाहे कोई उसे मुफ्त चूड़ियां ले जाए, फ्री में ही चूड़िया ले जाए, वो कुछ भी नहीं कहता था। परंतु विवाह के अवसर यानी विवाह के समय वो क्या करता था? सारी कसर निकाल लेता था, यानी जितने चाहिए उतना देने तक जिद नहीं छोड़ता था। इतना जिद करके मतलब आखिर सुहाग के जोड़े का महत्व ही और होता है। मतलब ये जो विवाह का समय जो होता है वो बहुत खुशी का समय होता है, सब खुश में रहते हैं, वो मोहल्ला ही अलग होता है, खुशियों का मोहल्ला। तो मुझे याद है, यानी लेखक कह रहे उसको याद है उसके, यानी लेखक के मामा की लड़की का विवाह पर जरा सी किसी बात पर इतना बिगड़ गया था कि फिर उसको मनाने में लोहे लग गए थे। लोहे लगना मतलब क्या है? बहुत समय लग गए थे उसको मनाने में। किसको मनाने में? बदलू जी को मनाने में। और उसके लिए यानी विवाह में इसी जोड़े का मूल्य जो रोज बेचता था ना, वही चूड़िया का जो जोड़ी होते थे उसे जोड़े का मूल्य इतना बढ़ जाता था। कब?
विवाह के समय पर, कि उसके लिए उसको, यानी उसकी घर वाली यानी बदलू के पत्नी के लिए भी नए वस्त्र मिलता था और ढेर सारे अनाज भी मिलते थे और उसके लिए पगड़ी भी मिल जाता था विवाह के समय पर। रुपयों जो मिलता था सो अलग ही है, मतलब ढेर सारे नए नए वस्त्र मिलते थे, ढेर सारे अनाज मिलते थे और रुपयों तो वो अलग ही है। ऐसे वो विवाह के समय में माँगता था। तो बच्चों, इस कक्षा में हमने लाख की चुड़िया पाठ का दो पैरा का अध्ययन किया है। तो बच्चों, आपको भी जहाँ तक पाठ हुआ है वहाँ तक ध्यान से पढ़ना है और इसी प्यारा में से आपको क्या करना है, दो क्वेश्चन आंसर लिखना है। आपको ही क्वेश्चन ढूंढकर आंसर ढूंढकर लिखकर मुझे होमवर्क में भेजो। तो अगले कक्षा में हम फिर हाजिर होंगे इसी पाठ का अगले भाग को लेकर। तो घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।